गाइस ये जो कॉन्सेप्ट है has और have का, ये सच में आपने शायद ही कहीं पढ़ा होगा और इसमें हम लोग काफ़ी गलतियां करते हैं क्योंकि एक जैसे दिखने वाले कई तरह के sentences बन जाते हैं और हमें लगता है कि बस हमें has have का यूज़ कर देना है और पास्ट के लिए हैड का यूज़ कर देना है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो sentences आप लोगों ने अभी देखे थंबनेल पर, इनमें बहुत ज़्यादा अंतर होता है। ऐसा नहीं है कि हम has have की जगह has have got लगा दें या फिर is M R में sentences बना दें, इनमें बहुत ज़्यादा अंतर होता है। तो सारे Concepts को आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। छोटा सा ये वीडियो है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझने के बाद आप किसी तरह की कोई गलती नहीं करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। अब हम समझते हैं गाइस हमारा कॉन्सेप्ट नंबर वन। अब देखिए कॉन्सेप्ट नंबर वन में क्या है। देखिए आप लोगों ने ऐसे sentences पढ़े हैं और वर्ब ऑफ टू have का यूज आप लोगों ने किया। मैं आपको यहाँ पर has have के सारे यूजेस नहीं बता रही हूँ, मैं आपको इनके कॉन्सेप्ट बता रही हूँ कि क्या डिफरेंस होता है। आप लोगों ने पढ़ा हुआ है has और have, जैसे अगर हम बात करें टू have की तो वर्ब ऑफ टू have आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, जिसका मीनिंग होता है पास है, है ना। जैसे अगर आपको बोलना हो कि मेरे पास में पैसे हैं, उसके पास कार है, मेरे पास सब कुछ है, उसके पास लैपटॉप है, इस तरह से। तो आपने ये भी देखा होगा कि इसके लिए हम जो sentences बनाते हैं वो सिंपल has have का यूज करके बनाते हैं। जैसे कि she has my book, मतलब उसके पास में मेरी बुक है। या अगर मुझे बोलना हो कि मेरे पास में पैसे हैं तो I have money. लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये वाला जो सेंटेंस मैंने यहाँ लिखी है, अच्छा आप पहले तो ये तीनों sentences देखिए और मुझे बताइए कि तीनों में क्या अंतर है, कौन सा सही है और कौन सा गलत है, या फिर किसे कब यूज करना है। अगर आप ये नहीं बता पाएंगे तो फिर आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा, ठीक है, एंड तक। तो यहाँ पर हमने कहा कि she has my book, मतलब उसके पास में मेरी बुक है। गाइस ये जो यहाँ पर सेकंड स्ट्रक्चर दिया हुआ है जिसमें हम has have के साथ में गॉट का यूज करते हैं, ये वाला सेंटेंस भी आपका करेक्ट होता है। मतलब आप इसकी जगह ये वाला भी यूज कर सकते हैं ये बताने के लिए कि मेरे पास ये है, उसके पास ये है। तो हमने यहाँ पर सेंटेंस लिखा हुआ है she has got my book, मतलब उसके पास में मेरी बुक है। मुझे अगर बोलना हो कि मेरे पास में पेन है तो I have pen तो हम बोलते ही हैं, साथ ही हम ऐसे भी बोल सकते हैं I have got a pen. Clear? तो ये दो कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर होंगे कि एक में हम has have लगाते हैं, एक में हम has और have का यूज करते हैं, प्लस डायरेक्ट हमारा ऑब्जेक्ट आ जाता है, और दूसरे में हम लोग has और have के साथ में गॉट का यूज भी करते हैं, ठीक है। गॉट का यूज हो जाता है इसके अंदर, जहां पर हमें ये बताना हो कि मेरे पास में ये है। अब यहां पर हम बात करते हैं कॉन्टिन्यूस टेंस की, तो इनका यूज कब करना है। गाइस देखिए जब भी आप is M R के साथ में हैविंग का यूज कर रहे हैं, आपको is M R के साथ में हैविंग का यूज अगर करना है तो किस सिचुएशन में करना है ये आप ध्यान दीजिए। मान लीजिए कि प्रेजेंट में कोई चीज आपके पास में है, जैसे मैंने कहा मैं पेन लिए हुए हूँ, मेरे पास में पेन है, मतलब वो पेन अभी फिलहाल में मेरे हाथ में है, मेरे पास में हो और मैं उससे लिए हुए हूँ। तो ये सिचुएशन में मैं कॉन्टिन्यूस में बनाऊंगी कि I am having a pen.
क्लियर? लेकिन अगर आपने उसे ऐसे बनाया कि I have a pen या I have got a pen, तो इसका मतलब ये नहीं निकल रहा है कि वो अभी आपके पास में, आपके हाथ में है। वो आपके पास में है, वो घर पर हो सकता है, लेकिन है आपके पास में। ये डिफरेंस हमारे पहले कॉन्सेप्ट में हम, हमने समझा कि आप कॉन्टिन्यूस कब यूज करेंगे, जो चीज़ आप अभी फिलहाल में लिए हुए हैं। जैसे आप अभी देखिए कि अभी आपके पास क्या है, क्या लिए हुए हो आप। आपने कहा कि मैं बुक लिए हुए हूँ, मेरे पास में बुक है, अभी है कॉन्टिन्यूस में, राइट। तो I am having a book. लेकिन किसी ने आपसे पूछा कि क्या आपके पास में English की बुक है, तो आप उसे बोलेंगे कि हाँ है मेरे पास, yes I have got English book. तो यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे, मतलब सेंटेंस का मीनिंग ये निकल रहा है कि आपके पास में English की बुक है, वो ज़रूरी नहीं है कि अभी उस समय आपके हाथ में है या आपके पास है, वो घर पर हो सकती है, किसी और फ्रेंड के पास में हो सकती है, लेकिन आपके पास में है। क्लियर? सो गाइस, जब भी आपको ये बताना है कि कुछ आपके पास में है, आप उसके लिए simple has have, has have got और कॉन्टिन्यूस टेंस मतलब इज एम आर हैविंग का यूज भी कर सकते हैं। ये दोनों स्ट्रक्चर सेम है, ये आपके पोजीशन को बताता है, लेकिन ये कॉन्टिन्यूस के सेंस को शो करता है कि वो चीज़ आप अभी लिए हुए हैं। क्लियर? थोड़े से sentences अगर हम देखें इसमें, तो देखिए, समझिए आप मेरे साथ practice करिएगा। जैसे मैंने कहा कि उसके पास में कार है, she has a car या he has a car. Got वाले में बनाएंगे अगर he has got a car या she has got a car. अगर हमने बोला she is having car, मतलब अभी है उसके पास में कार, ठीक है, वो कहीं मार्केट में है और किसी ने आपसे पूछा कि उसके पास में कार है या नहीं, तो आप उसे बता रहे हैं हाँ है उसके पास में भी कार लिए हुए है वो, तो she is having a car या he is having a car. Clear? तो हमारा जो वर्ब ऑफ टू have है उसमें इस तरह से ये यूज होता है। अब गाइज अगर हम लोग बात करें हमारे सेकेंड स्ट्रक्चर की, हमारा सेकेंड कॉन्सेप्ट क्या बोलता है ये आपको समझना है। देखिए, जब आप इन्हीं के नेगेटिव sentences बनाते हैं तो कई स्टूडेंट्स इसमें गलती कर देते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आपने जो पहला वाला स्ट्रक्चर पढ़ा था has have, इसका जब हम नेगेटिव करते हैं तो हम लोग do and does not लगाते हैं, ये हम सभी जानते हैं, ठीक है। जैसे आपको कहना हो कि मेरे पास में पेन है तो आपने कहा I have a pen, या अगर आप नेगेटिव बना रहे हैं तो आप बोलेंगे I don't have a pen. Clear? और ही शीट नेम अगर आप लगा रहे हैं तो उसके साथ में डज नॉट आ जाता है। जैसे she doesn't have my book, उसके पास में मेरी बुक नहीं है, ये आपने इसका नेगेटिव सेंटेंस बना दिया। इस लेकिन जब गॉट वाले का नेगेटिव बनता है तो वहां पर आपको do and does not का यूज नहीं करना होता है, वहां सिंपल आप नोट लगा देंगे क्योंकि ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग चल रहा है। मतलब अगर आपसे आपको कहना हो कि मेरे पास एक मोबाइल है तो आपने कहा I have a mobile, मेरे पास में मोबाइल नहीं है तो आप कहेंगे I don't have mobile, ठीक है। लेकिन अगर आप गॉट वाले में बना रहे हैं तो आपका पॉजिटिव सेंटेंस ऐसे बनेगा I have got a pen, और इसका जब आप नेगेटिव बनाएंगे तो आप इसका नेगेटिव में ट्रांसलेट करेंगे I have not got a pen. ये देखिए, तो जो गॉट वाला सेंटेंस है, मीनिंग तो सेम है, इसका मीनिंग चेंज नहीं हो रहा है, तो गॉट वाले में आप नेगेटिव में नॉट लगा देते हैं, ठीक है। और जो आपका सिंपल वाला है जिसमें आप गॉट नहीं लगाते हैं, इसमें आप do and does not लगा देते हैं और साथ ही साथ इसमें नो का यूज भी होता है। मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पर बताती हूँ कि कैसे आपको इनका यूज करना है, मतलब कितने तरह से नेगेटिव sentences बन जाते हैं। देखिए, एक नेगेटिव हम कहेंगे, मतलब बनाएंगे हमारा sentence I have no pen, ये हमारा फर्स्ट वाला, या फिर I don't have a pen, ये हमारा फर्स्ट वाले का नेगेटिव जो हमने देखा कि हमें कैसे बनाना है। सेकेंड गॉट का हमने देखा I have not got a pen, ये हमने इसका नेगेटिव कर दिया, ठीक है। अब बात अगर हम थर्ड वाले की करेंगे तो इसमें is M R लग रहा है, तो सिंपली ऑलरेडी इसमें हेल्पिंग verbs है, तो आप इसके नेगेटिव में क्या लगा देंगे, नॉट लगा देंगे। I am not having a pen, she is not having a car, they are not having a mobile, मतलब उनके पास में मोबाइल अभी नहीं है फिलहाल में, प्रेजेंट की बात होगी। क्लियर? तो गाइस ये अंतर होता है और इसके नेगेटिव कुछ इस तरह से बनते हैं। अब हम लोग देखेंगे हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या कहता है। देखिए बहुत सिंपल है, आपने कई बार ऐसे sentences बनाए होंगे, जैसे कि मैं एक टीचर हूं, तो सिंपल सा सेंटेंस आपका बनेगा I am a teacher, right, I am a teacher. आपको बोलना हो मैं एक डॉक्टर हूं, तो आप बोलेंगे I am a doctor. लेकिन गाइस मान लीजिए अगर आपको ऐसे sentences बनाने हो जिसमें आप ये बोलना चाह रहे हैं कि मैं टीचर रह चुकी हूँ, अभी आप टीचर है नहीं, आप उस पोजीशन को छोड़ चुके हैं, आप बता रहे हैं कि मैं टीचर रह चुकी हूँ, तो इस सिचुएशन में आप ये नहीं बोलेंगे I was a teacher, मैं टीचर थी, नहीं, आप टीचर रह चुके हैं। आपको यहाँ पर I have been a teacher का यूज करना है। मतलब ये जो है परफेक्ट टेंस में जाता है, तो हमें पता है कि बी की जो पास्ट फॉर्म होती है वो होती है वॉज एंड वर, और इसकी जो थर्ड फॉर्म होती है वो होती है बिन। तो जब भी ऐसे sentences आपको बनाना हो कि मैं टीचर रह चुकी हूँ, मैं उस स्कूल के स्टूडेंट रह चुकी हूँ, या फिर मैं वहाँ पर प्रिंसिपल रह चुकी हूँ, तो जब भी आप ऐसा sentences बनाना चाह रहे हैं आप वहाँ पर has have been और टीचर का यूज करेंगे, या जो भी आपकी पोस्ट है। जैसे सिंपली अब दोनों में डिफरेंस देखते हैं। आपको बोलना हो कि, अ, वह यहाँ है, तो आपने कहा she is here. इसमें भी दो तरह की चीजें हैं। पोस्ट के लिए तो हम लोग इसका यूज करेंगे ही विदाउट टाइम कि, अ, I have been a teacher, मतलब मैं टीचर रह चुकी हूँ। अब इसमें आप सिंस और फॉर का यूज भी कर सकते हैं।
सिंस और फोर का यूज किस सेंस में करना है ये आप ध्यान देंगे। हम जानते हैं कि सिंस कहाँ लगता है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में, फोर लगता है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में टाइम को बताने के लिए। तो अगर कोई आपसे कहता है कि मैं यहाँ हूं तो सिंपल हमारा सेंटेंस बनता है I am here. लेकिन गाइस मान लीजिए वो टाइम बता रहा है कि मैं यहाँ पर दो घंटे से हूं, मैं यहाँ दो घंटे से हूं। अब आप ये नहीं बोलेंगे I am here for two hours. अब आपको ये वाले स्ट्रक्चर का यूज करना होगा जिसमें आप हैज have के साथ में बीन लगाएंगे। मतलब यहाँ पर हमने दो कॉन्सेप्ट को क्लियर किया। पहला कौन सा, कि जब आपको ये बताना हो कि मैं रह चुका हूं। आप जब कोई पोस्ट बता रहे हैं अपनी, मैं टीचर रह चुका हूं, मैं वहां का स्टूडेंट रह चुका हूं, तो simple I have been a teacher, I have been a dancer, I have been a principal, इस तरह से, ठीक है। लेकिन आपको जब समय बताना, जैसे इसका मीनिंग निकल रहा है मैं एक टीचर हूँ, या इसको हम ले ले, ये वाला ले लेते हैं, मैं यहाँ हूँ, I am here, इसी को हम अब इसमें ट्रांसलेट करते हैं I have been here for two days, for two days, मतलब यानी कि मैं यहाँ पर दो दिनों से हूँ। I hope guys ये वाला कॉन्सेप्ट भी आपको क्लियर हो चुका होगा। तो अब आप ये गलती नहीं करेंगे कि जब भी आपको sentences बोलने हो कि मैं वहाँ हूँ, मैं इंदौर में हूँ, मैं खंडवा में हूँ, तो आप अगर नहीं समय बता रहे तो ये स्ट्रक्चर आपका करेक्ट है, लेकिन अगर आपको समय बताना है तो आपको ये वाले स्ट्रक्चर को यूज करना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। गाइस हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट दिया हुआ है, देखिए आप सभी ने कॉन्टिन्यूस टेंस पढ़ा हुआ है और परफेक्ट कॉन्टिन्यूस दोनों टेंस को पढ़ा हुआ है। परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में हम लोग टाइम लगा देते हैं, ठीक है, जैसे सिंस लगा देते हैं, फोर लगा देते हैं, राइट। लेकिन कॉन्टिन्यूस टेंस में ये नहीं आता है। तो अगर आप कुछ बता रहे हैं कि वह ऐसा कर रही है, वह लिख रही है, वह सो रही है, वह काम कर रहा है, तो सिंपल हम लोग कॉन्टिन्यूस टेंस का यूज कर लेते हैं, जैसे she is learning English, वह English सीख रही है। लेकिन आपको मैं बता दूं कि इसी टेंस को हम इसमें भी बना सकते हैं, she has been learning English, ठीक है। अब इसमें हमने सिंस और फोर तो नहीं लगाया, तो दो चीजें हैं। मान लीजिए अगर आप टाइम बताना चाह रहे हैं कि वह दो साल से English सीख रही है, तो she, she has been learning English for two years, ठीक है। यहाँ पर हमारा टाइम क्लियर हो गया। लेकिन अगर आप टाइम नहीं लगाते हैं और सिर्फ ये वाला टेंस यूज कर लेते हैं, तो ये भी उसी को शो करता है कि यह काम लंबे समय से होते आ रहा है, ठीक है। आपने अगर कह दिया she has been learning English, मतलब वह English सीखते आ रही है, वह इस काम को लंबे समय से कर रही है। आपने भले ही सिंस या फोर नहीं लगाया हो, कई बार आपको ऐसे sentences देखने के लिए मिलेंगे जो विदाउट सिंस एंड फोर रहेंगे और जो कॉन्टिन्यूस, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में आएंगे, ठीक है। तो आप भी ऐसे बना सकते हैं, कोई इसमें गलत नहीं है। जैसे यहाँ दिया हुआ है I am doing my work, मैं अपना काम कर रही हूँ, और I have been doing my work, मैं अपना काम करते आ रही हूँ। तो ये किसको शो कर रहा है कि यह काम काफी लंबे समय से होते आ रहा है।
आप अगर इसमें समय लगाना चाहते हैं, जैसे कि आ, मैं दो घंटे से लिख रही हूँ, I have been writing for two hours, या फिर मैं दो दिनों से काम करते आ रही हूँ, I have been doing my work for two days. Clear? तो आपने क्या देखा कि जहां पर भी हम लोग is M R का यूज करते हैं वहीं पर हम लोग has और have been का यूज कर सकते हैं। लेकिन इसमें डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस ये होता है कि एक शो करता है समय को, परफेक्ट टेंस आ जाता है इसमें, और दूसरा हमारा नॉर्मल टेंस है। ठीक है, सो I hope guys ये वाले सारे कॉन्सेप्ट्स आपको समझ में आए होंगे, अच्छे लगे होंगे आपको। तो ये छोटे छोटे कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जो कहीं ना कहीं आ, हमें नहीं पता होते और इस वजह से हम लोग गलतियां कर देते हैं। ठीक है, सो I hope guys ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए अच्छा रहा होगा, हेल्पफुल रहा होगा। Now in the end मैं आपको बता दूं कि ये वाला जो मेरा कोर्स है पर्सोना English एप्लीकेशन पर सेवेंटी डेज का spoken English from basic to advance, ये स्टार्ट हो चुका है, दो दिन इससे हो गए हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड है इस कोर्स को ले सकता है, काफ़ी अच्छा कोर्स है जहां पर हम फुली practice करने वाले हैं एक सिस्टमेटिक वे में। ठीक है, और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको तो आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा, आप उस पर कॉन्टेक्ट कर लें या पर्सोना English एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लें, वहाँ पर पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा होगा इस तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.